नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। दोस्तों, इस वर्ष का अंतिम सूर्य ग्रहण कुछ राशियों के लिए बहुत ही मंगलकारी होने जा रहा है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार इस सूर्य ग्रहण का असर कुछ राशियों पर पड़ने वाला है, जिसके फलस्वरूप उन्हें धन संपत्ति तथा सुख समृद्धि की प्राप्ति होने वाली है। अगर आपकी भी राशि इन भाग्यशाली राशियों में शामिल है तो आपके लिए बहुत बड़ा अवसर है और इसे हाथ से ना जाने दें। सूर्य देव की कृपा को आप संपूर्ण रूप से प्राप्त करें। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण आपके जीवन पर कैसा प्रभाव डालेगा, ये जानने के लिए आप वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और अगर आप भी सूर्य देव की कृपा पाना चाहते हैं तो कमेंट में जय सूर्य देव अवश्य लिखें, ताकि सूर्य देव की कृपा आपको निरंतर मिलती रहे। दोस्तों, साल का अंतिम सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर दिन मंगलवार को लगने वाला है। दिवाली के आसपास के समय में पड़ने के कारण इसे दुर्लभ और खास माना जा रहा है। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य ग्रहण को विशेष महत्व दिया जाता है, क्योंकि सूर्य ग्रहण का असर सभी राशियों पर पड़ता है। साधारण शब्दों में कहें तो कभी कभी सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है, जिसकी वजह से सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंच नहीं पाता और दिन के समय में सूर्य के दर्शन नहीं हो पाते। दोस्तों, इस खगोलीय घटना को सूर्य ग्रहण कहा जाता है। वहीं वैदिक ज्योतिष के अनुसार सूर्य ग्रहण का असर पृथ्वी के सभी जीव जंतुओं पर पड़ता है और इस काल के दौरान किसी भी प्रकार का शुभ कार्य नहीं किया जाता है, क्योंकि इसमें विघ्न निर्माण हो जाता है। दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण को देश के अधिकांश हिस्सों में देखा जा सकेगा। यह ग्रहण 25 अक्टूबर को शाम 4:29 पर शुरू होगा और शाम को 5:42 पर समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, सूर्य ग्रहण लगने से 12 घंटे पहले सूतक काल आरंभ हो जाता है और ग्रहण खत्म होने के बाद ही समाप्त हो जाता है। वहीं धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूतक काल में कोई भी शुभ या मंगल कार्य नहीं किया जाता। ग्रहण काल से पहले बने भोजन में हमेशा तुलसी के पत्ते डालते हैं। इस दौरान तुलसी के पौधे को छूना भी मना होता है। वहीं सूतक काल में भोजन बनाना और भोजन ग्रहण करना शुभ माना जाता है और खास तौर पर गर्भवती महिलाओं को इस दौरान कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए, क्योंकि इसका असर गर्भ में पल रहे बच्चों पर भी पड़ता है। दोस्तों, ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाएं घर से बाहर ना निकले और ना ही सुई, चाकू या कोई धारदार चीज का उपयोग करें। और धार्मिक दृष्टिकोण से सूतक काल के दौरान देवी देवताओं की मूर्तियों को स्पर्श करना भी बेहद अशुभ माना गया है। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के समय नकारात्मक शक्तियों के प्रभाव से बचने के लिए सूर्य देव के इस मंत्र का जाप करें, ओम सूर्य देवाय नमः। ये मंत्र स्वयं सूर्य देव ने बताया है और इस मंत्र का उच्चारण करने से ग्रहण का अशुभ प्रभाव नहीं पड़ता और ग्रहण समाप्त हो जाने के तुरंत बाद घर को शुद्ध करें। साथ ही दोस्तों, घर के मुख्य द्वार और घर के कोने कोने पर गंगा जल का छिड़काव करें और ग्रहण के बाद स्नान करें और पूजा स्थल की सफाई के साथ साथ देवी देवताओं की मूर्तियों का गंगा जल से शुद्धिकरण करें। वहीं ग्रहण काल समाप्त होने के बाद दान धर्म अवश्य करें। दोस्तों, दिवाली की पूजा पर इस ग्रहण का कोई प्रभाव नहीं होगा, लेकिन साल का ये अंतिम सूर्य ग्रहण कुछ राशियों के लिए मुश्किलें पैदा कर सकता है। इसका प्रभाव मौसम सहित राजनीति पर भी देखने को मिलेगा। दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण का सभी 12 राशियों पर प्रभाव पड़ेगा, तो ग्रहण के दौरान कुछ राशि के जातकों का विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है और कुछ राशियों के जातक धन दौलत पाकर मालामाल बनने वाले हैं। दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण का शुभ प्रभाव कुल 6 राशियों के जातकों को देखने को मिलेगा। उनके पद प्रतिष्ठा में वृद्धि के साथ ही अपार धन लाभ होने की संभावना है। आइए जान लेते हैं उन भाग्यशाली राशियों के बारे में सबसे पहली राशि है मेष राशि। 25 अक्टूबर को साल का आखिरी सूर्य ग्रहण लगेगा और ये ग्रहण मेष राशि वालों के लिए बेहद ही शुभ कार्य साबित होने वाला है। इस दौरान इन जातकों को मान सम्मान और प्रतिष्ठा मिलेगी, साथ ही अपार धन प्राप्ति के लिए भी योग है। आपको इस समय में आकस्मिक धन मिलने की संभावना है। वहीं पैतृक संपत्ति भी मिल सकती है या कहीं पहले निवेश किया है उसका लाभ भी आपको मिल जाएगा और आपको कहीं ना कहीं से धन मिलना तय है और कहीं पर अटके हुए पैसे वापस मिल सकते हैं। रुके हुए कार्य बनेंगे और परिवार के किसी सदस्य का विवाह का योग बन रहा है और घर का माहौल खुशियों से भरा रहेगा। घर में धार्मिक अनुष्ठान भी होंगे। शुभ फलों की प्राप्ति के लिए आप सूर्य देव की उपासना अवश्य करें। दूसरी भाग्यशाली राशि है कुंभ राशि। दोस्तों, सूर्य ग्रहण कुंभ राशि के लिए बहुत शुभ साबित होगा। इन जातकों के जीवन में सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। परिवार में खुशियां लौट आएंगी और आपके परिवार के सदस्यों का साथ मिलेगा। यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो आपके काम का बोझ कम होगा, जिससे आप अपना स्वयं अन्य कार्यों में दे पाएंगे। इस काल में आप अपना व्यापार या कुछ नया काम शुरू करने का विचार भी कर सकते हैं। अगर आप व्यापारी हैं तो आपके लिए पूरा महीना ही उत्तम रहेगा और ग्रहण का समय उस पर चार चांद लगा देगा, क्योंकि इस समय में आप अच्छा खासा धन अर्जित कर सकते हैं। व्यापार में अचानक तेजी देखने को मिलेगी और आसानी से जबरदस्त धन का आगमन होगा और आप मालामाल बन जाएंगे। सहकर्मियों का साथ आपकी उन्नति में सहायक होगा और किसी भी समस्या को अपने ऊपर हावी न होने दे, बल्कि उसका डटकर सामना करें। तीसरी भाग्यशाली राशि है कन्या राशि। कन्या वालों के लिए यह सूर्य ग्रहण बहुत बड़ा वरदान साबित होने वाला है। कन्या राशि वालों को धन में आकस्मिक ही वृद्धि होने की संभावना है। वहीं जमीन पर अथवा किसी व्यापार में पैसा लगवाया हुआ है तो आपको उसमें कई गुना अधिक लाभ प्राप्त होगा। धन प्राप्ति के कई अवसर आपके घर का दरवाजा खटखटाएंगे, इसलिए हमेशा तैयार रहें। जैसे ही मौका मिले उसे हाथ से जाने ना दें। किसी रिश्तेदार की ओर से कोई शुभ समाचार मिल सकता है, जिससे परिवार में खुशी का माहौल होगा। वहीं किसी पारिवारिक दोस्त का घर में आगमन हो सकता है। चौथी खुशकिस्मत राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए यह ग्रहण ढेर सारी खुशियां लेकर आने वाला है। आप शनि की साढ़े साती से परेशान चल रहे थे, लेकिन अब शनि आपकी राशि में वक्री से मार्गी को जाने वाला है। अब तक के सारे शुभ कार्यों के शुभ फल आपको प्राप्त होने वाले हैं और आपके सभी परेशानियां और कष्ट सभी का अंत होने का समय आ रहा है। आपको व्यापार के क्षेत्र में आकस्मिक धन मिलने के संकेत हैं, इसलिए अपना ध्यान उस ओर बनाए रखें और किसी भी अवसर को हाथ से ना जाने दें। पहले कभी नहीं मिला इतना धन आपको मिल सकता है, वो भी सब चमत्कारी रूप से होता जाएगा और आप खुशी से फूले नहीं समाएंगे। लेकिन साथ ही सावधान रहने की भी आवश्यकता है। बाजार में आपको लेकर नकारात्मक छवि बन सकती है। आपके शत्रु आपका नुकसान करने का प्रयास कर सकते हैं, परंतु अपने स्वभाव को मित्रतापूर्ण रखें। कटु वचन कहने से पहले कला के क्षेत्र में काम कर रहे लोगों को किसी के द्वारा उचित मार्गदर्शन मिल सकता है, जिससे भविष्य उज्जवल बनने की संभावना है। वहीं नौकरी कर रहे लोगों को अपने लिए नए अवसर प्राप्त करने होंगे। संतान का व्यवहार परेशानी की वजह बन सकता है। बाकी परिवार में सब कुछ ठीक रहेगा, बस क्रोध पर नियंत्रण रखें और वाणी में अपनी संयम रखें। पांचवी भाग्यशाली राशि है मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए इस ग्रहण का मिला जुला प्रभाव देखने को मिलेगा। मान सम्मान तथा पद प्रतिष्ठा में थोड़ी बहुत हानि हो सकती है, परंतु धन के मामले में आपका भाग्य जोरों पर है। आप अपने क्षेत्र में कामयाबी के नए लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। आपके पुराने निवेश से भी आपको लाभ मिलने के संकेत हैं। राजनीति के क्षेत्र से जुड़े लोगों को नए अवसर मिल सकते हैं।
वहीं व्यापार में आपके नए समझौते होंगे, लेकिन कोई भी धन संबंधी निर्णय लेने से पहले विचार विमर्श अवश्य कर लें। नौकरी कर रहे लोगों को ऑफिस की राजनीति से दूरी बनाकर रखनी होगी, अन्यथा ये आपके लिए हानिकारक सिद्ध होगा। वहीं छठी भाग्यशाली राशि है सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों को आर्थिक दृष्टि से यह समय बेहद अनुकूल है। आमदनी में जबरदस्त वृद्धि होगी, लेकिन साथ ही खर्चों की बढ़ोतरी होने की संभावना है। खर्चों पर नियंत्रण रखने में कामयाब हुए तो धन संचय भी होगा। अगर आप व्यापार के क्षेत्र में हैं तो आप अपने व्यवहार को विस्तार देने के उद्देश्य से खर्च कर सकते हैं। वहीं नौकरी कर रहे लोगों को इस काम में अपने सहकर्मियों का पूरा भरपूर साथ मिलेगा। कार्यस्थल का वातावरण आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा और आपकी तरक्की हो सकती है अथवा वेतन में वृद्धि होगी। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे, चाहे कितना भी धन प्राप्त हो, अपने पैर जमीन पर ही रखें। धन के गर्भ में कोई गलत कदम ना उठाएं। अपने मन पर काबू रखें और आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। लेकिन दोस्तों इस ग्रहण के दौरान कुछ राशि के जातकों को विशेष सावधानियां बरतने की जरूरत है। सूर्य ग्रहण के समय तुला राशि में सूर्य है, इसलिए इस राशि पर ग्रहण का सबसे अधिक प्रभाव पड़ेगा। आपको आर्थिक नुकसान सहना पड़ सकता है और सेहत को लेकर कुछ परेशानी हो सकती है। खासकर हृदय रोग से बाधित तुला जातकों को विशेष सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। वृश्चिक राशि वालों के लिए यह सूर्य ग्रहण धन और रिश्तों के मामले में नुकसान का कारण बन सकता है। आमदनी में भी कमी आ सकती है और धन की हानि हो सकती है। परिवार में तनाव उत्पन्न हो सकता है और वाणी पर संयम रखने की आवश्यकता है। मिथुन राशि के लोगों के लिए भी यह सूर्य ग्रहण शुभ नहीं है। आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है, इसलिए निर्णय सोच समझ कर ही लिए और आपके साथ भाग्य नहीं है और आप व्यर्थ खर्चों से बचें। वृषभ राशि के जातकों के लिए ये सूर्य ग्रहण परेशानी का कारण बन सकता है। सेहत संबंधी परेशानियां हो सकती हैं और सूर्य ग्रहण के प्रतिकूल प्रभाव का असर कम करने के लिए कुछ उपाय आपके लिए बेहद लाभकारी साबित होंगे। सूर्य ग्रहण के तुरंत बाद सूर्य से संबंधित चीजें जैसे कि गेहूं, मसूर की दाल आदि चीजों का दान करना आपके लिए शुभ रहेगा। तो दोस्तों आपकी राशि कौन सी हमें कमेंट में जरूर बताएं और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। साथ ही कमेंट में जय सूर्यदेव लिखना ना भूलें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।